नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे बिहार मानवाधिकार आयोग या किसी भी आयोग के अंदर आपने बात दायर किया है और उस बात के संबंध में सुनवाई की कोई जानकारी आप लोग को उपलब्ध नहीं कराई जा रही है, तो आप किस प्रकार उस आयोग से RTI लगाकर अपने वाद से संबंधित सुनवाई की जानकारी ले सकते हैं। मैंने एक माँ के नाम से बिहार मानवाधिकार आयोग में एक वाद दायर किया था थाने के खिलाफ, जिसके संबंध में मैंने 2020 में ही आवेदन प्रेषित किया था, जिसमें अब तक उचित कार्रवाई नहीं हो पा रही है। इस संबंध में मैंने बिहार मानवाधिकार आयोग में जाकर एक RTI आवेदन दाखिल किया है। आप लोग भी इस तरह आवेदन बिहार मानवाधिकार आयोग में या किसी भी आयोग में आपका वाद लंबित हो, चाहे वह सूचना आयोग हो, मानवाधिकार आयोग हो या कोई अन्य आयोग हो, इस प्रकार RTI लगाकर आप अपने वाद से संबंधित जानकारी ले सकते हैं। चलिए, जो अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे RTI से संबंधित या भ्रष्टाचार के खिलाफ लोकायुक्त, लोक शिकायत या अन्य कार्यालयों में किस प्रकार शिकायत कर अपने वाद की सुनवाई कर सकते हैं, इसकी जानकारी प्राप्त करेंगे तथा इसे इतना शेयर करें कि हर व्यक्ति को इसकी जानकारी हो सके। तो यह देखिए, यह प्रपत्र क है सूचना अधिकार अधिनियम के तहत लिखेंगे बिहार मानवाधिकार आयोग या अपने अपने राज्य के मानवाधिकार आयोग जहां आपका वाद लंबित है उसका पता लिखेंगे, अपना नाम पूरा पता लिखेंगे, वाद संख्या जो भी हो, मेरा वाद संख्या है B H R C case number five four six nine oblique zero four बीस ऑब्लिक दो हज़ार बीस की सुनवाई की तिथि क्या है। चूँकि इस संबंध में मुझे कोई नोटिस प्राप्त नहीं हुआ है, अतः सुनवाई हेतु भेजे गए नोटिस की प्रमाणित छाया प्रति दी जाए, जिससे मैं ससमय अपने वाद की सुनवाई में अपना पक्ष रख सकूं। जीवन और स्वतंत्रता से संबंधित होने के कारण मुझे इसकी सूचना 48 घंटे में शीघ्र प्रदान करने की कृपा की जाए। इस प्रकार लिखकर आप यदि गरीबी रेखा से नीचे के हैं और आपके पास राशन कार्ड है तो आप अपना राशन कार्ड संख्या देकर उसकी छाई, छाया प्रति लगाकर निःशुल्क सूचना प्राप्त कर सकते हैं। इस प्रकार यदि आप लोग किसी भी आयोग में RTI लगाएंगे तो संभावना है कि उस आयोग में आपकी बात की कार्रवाई शीघ्र करवाई जा सके। यह मैंने बिहार मानवाधिकार में हाथों हाथ वहाँ जमा करवाया था, जिसका रिसीविंग दस्तखत मोहर सहित उपलब्ध है। इसलिए आप लोग भी इस प्रकार RTI अवश्य लगाएं, जिससे आयोग में भी सूचना आयोग हो, मानवाधिकार आयोग हो या जो भी आयोग में आपका वाद लंबित है, RTI लगाएंगे तो आपके बाद में शीघ्र सुनवाई हो सकती है। जय हिंद।